आज रायगड जीला के भरोसा के सम्मेलन में उपस्थीत हम अर्मिदान सब आके हम सब के मारदर्सक आदर्नी चरंदास महांजी कारकरम में उपस्थीत हमर मंत्री सम्मानित रूद्र गुरुजी जी सम्मानित उमेश्पटेल जी कारकरम में उपस्थीत सबो हमर विदायक सातीमन और हमर चत्तीरगड प्रदेश के मुख्या आदर्नी भुपेद बगेल जी कारकरम में कि आज के मुख्यति थी हमर राश्टी अदर्प्दैक्स सम्मानित खडगे जी कारकरम में उपस्थीत जिला पंचायद के जनपत के ग्राम पंचायद के प्स Черणर्ण जुखान पायदे में स्वागत करते हो अविनंदन गरत हो बंदन करते हो अधान के अधाने श्रीख मंदेर्टण सुत्धान की सचोा आधे करमेश्य निल्धिक में मायी बांषी made 19- श्री कोक्ष्त८ अधाल है आथे स्पक्रमान जो जो बात हम अम ażनमे ब्लूकार अधाल लिकित्वार्टट अर्षान करेकिमादन करई वह माक अधान के दानला 25 रूपया में खरीदी कर वो, किसान के पहले भारती जंता पार्टी में 12 कुंटल खरीके खरीदे करें के बेवस्ता करें इसलेकिन हमर संगठन के वो समय के हमर संगठन के मुख्या आधर्नी भूपेज बगेल जी के नेत्रित्व में वोकर हर्ताल करें और उला 15 कु बिज्डी बीड ने करे के दिखे खभी करेके वेवस्ता करें और किसांद मरभड तो हमर कांगरेस के सरकार کन्ग्रेस की सर्कार में भुपेद मगेल जी के सरकार हमन महां जी के सरकार कांग्रेस के काम करे बार काम कर रहा थे आउंकर आर्थी कि स्थीति लसुदारे के बेउस्ता कर रहा थे मैं आप मनला निवेदर करना चाहूं कि आने वाला समय में आप सब अधिक से अधिक हमर हाथ चापला बोड़ देके मानने चतिर्यड के मुख्यमंत्री जी के हाथ लमजगुत करना है कुना मुख्यमंत्री बनाना है से आप सब जलनिवेदर करना चाहत हूं आप मनला मैं बताना चाहूं कि आज जत्री इस्कूल भावन जर जर इस्थिति रही है वो इस्कूल बहुंद ला बनाये के बेउस्ता करे हैं यहां जो पंद्रा साल के जो रोड मनर गड़्डा रही है वो रोड ला सुकृत करे के अभी बनाये के काम करे जाए ते अब इकार अलावा तेंदू पत्ताले संबंधित बहुत बात है तेंदू पत्ताले जो अगर तोड़ा से किसान वो किसान ला छात्रब रित्ती मिला थे मृत्तू हो जा थे दोला भीमा मिला थे ऐसे हमसर्कार बेऊस्था करेके बेऊस्था करी से मैं आप सब जनला यहां मुला बोले के मौका दिन में हाँ अबार बेक्त करते हों अपन बातला समात करत हों और एक बात जयेजेकारा करें कांग्रेज पार्टी कांग्रेश पार्टी कांग्रेश पार्टी हम राष्टी अध्यक्ष खणके की भुपेश भाईया चरान भाईया जैहिन जैहिन जैशतिर्गार्ट धन्यबाद मौदय और आप सभी को संबोधित करने के लिए हम आमंद्रित करते हैं श्री राम कुमार यादव जी को श्री यादव जी बोले भारत माता की चत्तीस गड़ भातारी की आजा रैगड की सपावन धर्ती में भरोसा के सम्मेलन में उपस्थीत हमर कांग्रेश पार्टी के राष्टी अध्यक्ष जेकर देख रेक में अभी कई ठपर देश में सरकार बने हावाएं आज हमर म्यारी पहुला बनके हमर मंच में आवा थे खड़के सहाब जी मंच बिराजमान है हमर विदान सबा के सम्मानी तद्यक्षा चरंटास महन जी मंच बिराजमान है हमर ग्रीह मंत्री जातका रोट पुलियाल बनाने वाला तामरदस साहू जी मंत्री बिराजमान है जेनार सहीद नंत तुमार पटेल जी के सपना लागे बढ़ावा थे आप मंट के दुनरवा बेटा खड़के साथ जिन्दाबाद करके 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 साथ जिन् बप्रेट मागें चीन बाद करेंट सेभी मत्री मुपेट मागें चीन बाद करगेशफ्ची जिन्दावर। हमर मेर उकुना करे विज पर रास्ट्री अद्यु शपने होंए। कई था देव प्रदेश में सरकार बना है एक बार जोड़ देर तली बजा के स्वागत किरो सही नंतुमार पड़ेजी के जीला रहेगण में आपके हर्दिक अभी नंदर है स्वागत है आपकी खुशियां बता रही है कि हमारे सम्माननी मुख्य अतिति महदय और हमारे मंचस्त अतिति गणों को हर्मारे माननी मुख्य मंत्री जी को आप कितना चाहते हैं चतिसगण महतारी की पूजा अर्चना और दीप प्रजवलन के बाद समस्त हमारे माननी अतितिगण मंच पर है और अब राजगीत की प्रस्तुती होने जा रही है आप सभी से निवेदन क्रिप्यापने इस्थान पर खड़े हो जाएं राजगीत की प्रस्तुती होने जा रही है राजगीत बर्पापैरी किठार माहा नदी है अपार इंड्रागती धार बखारे तूर बईयाँ महु पाव बरातुर बुईयाँ जय हो जय हो सतिस दड़ मरियाँ सो है बिंदिया सही हाथ डुंगरी पार चंदा सुरूज बने तोल मैला सुम्खा दाने किशंग रुवलक हरीयर रंग तूर बुईय जैजे सुखर मैला अच्छा तूरे डुलाए पूर मैयाँ महु पाव बरातूर बुईयाँ जय हो जय हो छपिछ दड़ मैयाँ धन्यवाद आप सभी से आग्र कृप्य अपने इस्थान पर बैठ जाएं और इसके साथ ही सम्माननीय मुख्य अतिथी मोहदय आज के इस भरोसे के सम्मेलन के माननीय श्री मलिकारजून खरगे जी के स्वागत के लिए हम आमंत्रित करते हैं माननीय मुख्य मंत्री श्रीभूपेश बगेल जी को अजय है झाल है झाल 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 बोलिये मल्लिकार जुन खड़ गए जी की राहूल गांधी राहूल गांधी सोनिया गांधी कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी आज के भरोसे के सम्मेलन रायगर के इस पावंधरा में उपसेत हमारे राष्टी अर्षक्ष माननी सम्माननी मल्लिका और्जुन खड़गे जी का रायगर के इस धरी में धर्ती में स्वागत है वंदन है अभिनंदन है हमारे नेता हमारे प्रदेश के मुख्या मुख्यमंत्री आदेश्री भूपेज बगेल जी का रायगर के इस पावंधरा में स्वागत है अभिनंदन है नंदन है वंदन है हमारे सभी मंत्री मंदल के सदस्ष हमारे प्रभारी कुमारी सहल्या जी का प्रदेश अद्यक्ष आदेश्री दीपक बैक जी का उपमुख्यमंत्री आदेश्री टीए सिंदेव जी का विदान सभा के अद्यक्ष आदेश्री करंदास बहन जी का ग्रिव मंत्री आदेश्री तामजर साहूजी और सभी उपस्थेत आदेश्री मंच जो बाहर से आए है मैं उन सब का स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं और वंदन करता हूं आज भरोसे का सम्मेलन राइगण में हो रहा है दोस्तों ये भरोसा किसका है भरोसा उन किसानों का है जिनों ने इस वादे के साथ इस भरोसे के साथ कॉंग्रेस पार्टी को चुना था कि हमको किसानों के लागत जो प्रतिक उंटल लागत है वो 25 रुपए ये सरकार देगी और मुझे एक कहने में आज बहुत गर्व महसूस हो रहा है और बहुत खुशी महसूस हो रही है कि आदर्णी मुख्यमंत्री जी के नेतित्तों में कॉंग्रेस पार्टी ने कॉंग्रेस पार्टी के सरकार ने 25 रुपए का अपना वादा ना सिर्फ पूरा किया बलकि 25 कि ठीक है गां 25 रुप तो दे था लेकिन पूर कांड कुंटालग कम हो जाते बहांच जाते दाना किसे का कहें कि नि इसने पता एयां कैवन बतागा पंद्रा कुंटल हकाम हो जाते कहा की नहीं कहा बने जोर से बोला पंद्रा कुंटल हकाम होते की नहीं होए तो ला सुनते हुए हमर मुख्य मंत्री जी पंद्रा कुंटल लब बीस कुंटल करे के घोशना करी से और यह साल प्रत्य एक किसान ला प्रत्य किसान लाख फ्रत्य एकर 20 कुंटल बेचे के मौका मिली ये हमर किसान मन भाई मन भाई ये वो मन के भरुसे के सरकारे ओकरे भरुसे के सम्मेलन लाएं किया जाते सिर्थ करजा माफी नहीं हो इस करजा माफी आपन अपन जगा लेकिन 25 रूपय और 20 कुंटल होए के बाद हमर किसान मन के आर्थिक रूप से मजबूती मिले है और सिर्फ किसान ले जब मजबूती मिले है तो ये मत समझा कि वो सिर्फ किसान मन के काम है हमर जो बैपारी है, सहर में दुकानदार है सहर में कपड़ा बेचने वाला है, सहर में मोटर साइकल बेचने वाला है वो सब लब फाइदा होई से सब लब फाइदा होई से आज हमर रायगर जीला में टेक्टर के विक्रियस सरवाधिक पिछले 5 साल में होई से सबसे ज्यादा टेक्टर विके होई से और एकर कारण है हमर मुख्य मंत्री जी और उकर जो किसान मन के द्वारत किये गया काम है आज किसान मलक करीश लेकिन जोनमन हमर भूमी हीन है भूमी हीन ब्रत्ति मन्बब कोई निसोचे आप पुरा भारत देश में भूमी हीन बन्बब कोई योजना निये लेकिन शत्तिस गड़ में शत्तिस गड़ के सरकार हा भूमी हीन मन्बब भी योजना बनाईज राजियो ग ओम्लाभि और सरकार fils व्योग करेंके 7000 रुपै दे के काम करी से Abgू Mihin पे कोई योज़ा निये का बाई हुआ लेकिन ये सरकार ही काम लगटतरें टोमन के भरोसे के सरकार हमर ये रीपा बनाये के काम करें से रूलार इंडॉस्ट्रियर पार्क हमरो में काम करें यसे हमर युवामितान के सब साथी मनवा एक बार जोड़ार ताली बजा के बोला युवामितान के साथी मुख्यमंत्री करें और यह मुख्यमंत्री के सबसे बड़े काम भाई मने एक में रुक्या हमरे मुख्यमंत्री के सबसे बड़े काम जो मुख्यमंत्री करें एक बार में आपने कहानी बतात हो हमर मुख्यमंत्री जी हमला सब मंत्री मलब बलाईस और कि इस कि तुमन बासी खात होगा बोरो वासी तामन के नहां खातन ते पारी बोरे बासी खाईया ना तब सब वीडियो बना के लाओ लब फेजबुक में डालिया तो हम समझे ने का कहा थे भई ए मैं का हो जाही बोरे बासी खात फेजबुक में डालबो तो मैं का हो जाही तो अब मुख्यमंत्री के आदेस है तो मानना तो पड़ी हमन मंत्री अनकछवाने थोड़े कर से तर तो उकर आदेस के पालन करते हुए हमन बोरे बासी खात आपन अपन के फेजबुक में डालें अब फेजबुक में डालें तहरा रात के में देखत रहे हैं कि भाई एकर का असर होई है तो मुख्य मंत्री जी के अपील के असर का हो थे तलह में बतात हूँ, यह अपील करिन कि बोरे बासी खाते हुए सबला, आपन के खान पांला आगे बढ़ाना है का के, तो एक चाथिस गड़ के निवासी, चाथिस गड़िया आदमी, जो ना अमेरिका में निवास कर थे, तो मैं ओ दिन समझे कि ओपील के का आसर है और 36 गड़िया आज भी है जब 36 गड़ के नेतिब तो कर थे तो कर का आसर हो थे हमन बहुत मुख्यमंत्री देखें कलेक्टर मुख्यमंत्री देखें हमन डाक्टर मुख्यमंत्री देखें लेकिन किसान के बेटा जब मुख्यमंत् तो किसान लगका तक फाइदा होते हैं अब समझे अनामन तो मैं भाई मला जदका हमर राइगार के निवासी मला एक बार जोड़दार दोनों हाथ लो उठा के जदका जिया यहां ले लेके वहां तक हमर जदका युवासाती हैं माता बहनी हैं हमर कॉंग्रेस के सब सिपाई ह दोनो हाथ उठाक एक बार बोला बूपएजबांडबात खुबेश बगي जिनदबात मलीर कारजुन खाड़ के जिनदबात राहुल गांदी जिनदबात सोनिया कंधी जिनदबात कॉंग्रेस के कारेकरता जिनदबात धन्यवाद जैहिंन जै च्प्श्थीजगर चुम् कि बहुत बहुत धन्यवाद आपके संबोधन के लिए मानने मंत्री मौद है और अब पूरे सम्मान और जोरदार तालियों के आवास के साथ हम संबोधन के लिए आमंत्रित कर रहे हैं मानने अध्यक्ष चतीजगर विधान सभा डॉक्टर चरंडास महंत जी को डॉक्टर चर मानने अध्यक्ष मलेकर जुनखरगे जी जो आप सब को प्रेम बातने के यहां उपस्तित हुए हैं मैं राइगर की धर्ती पर उनको प्रणाम करता हूँ भाई भुपेश भगेल जी जो आपके मुक्ष मंत्री है जिनोंने आपका भरोसा जीता है उनके मंत्री मंडल के सांथियों ने आपका भरोसा जीता है उनका मैं यहां सादर अभिवादन करता हूँ आदरने टियद देंग साहब आदरने कुमारी सहलजा जी भाई दीपक भाई जी भाई तामरद्ध जी आदरने रूद कुमार जी आदरने शिव कुमार डहरिया जी भाई उमेश पटेल जो इस्षित के मंत्री है भाई नंद कुमार साय जी सुशिल भोई जी पदमता चोहा जी, IC6 Secretary भाई आदो जी, विजय जांगीर जी, ओसा जी, और पुर्व सांसद पुषपा सिंग जी, और यहां के सभी विधायक गण, लाल जीत सिंग जी, प्रकाश भाई, उतरी गनपर जांगले, सिदार, रामकुमार, निराकरन पतेल, स्रीमती जानकी, जैन ठेठवार के सा मंच पर बिराजवान सभी साथी, और सामने बैठे मेरे बहुत सारे गाउं गाउं से आये हुए सभी साथी गण, आदर्नी अध्यक्स मोद है, और आदर्नी सहिल्या जी, और आदर्नी बैच साव, मैं सिर्फ यह बताना चाहता हूं, कि यह भीर जो है, जो गाउं काउं से आई है, यह भीर प्रधान मंत्री के उस शवदा तारिक के भीर से जादा है, मैं आने के पहले गिंती करा चुका हूं, तो यह भीर जो है, यह जो हमारे सांथी गाउं गाउं से आये हैं, उन पर हमारे कांग्रेस पार्टी पर बहुत ज्यादा भरोसा है, सोनिया गाधी पर जी बहुत भरोसा है, आदर्णी खरगे जी पर बहुत भरोसा है, आदर्णी राहुल जी पर बहुत भरोसा है, और भुपेज बगेल जी पर बहुत भरोसा है, क्योंकि उन्हों ने और उनके मंत्री मंदल ने सिर्फ प्यार ही नहीं बाटा है, बोनस ही नहीं बाटा है, बल हजारों बोट से आगे हैं हजारों हजारों की संख्या में हमारे साथ ही आज यहां उपस्तित हैं मैं चाहता हूँ कि मेरे समय का उपयोग आधर्णी मुख्रबंति जी करें मैं जादा आपका समय नहीं लेते हुए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ आप सब की उपस्तिति के लिए आप सब लोग यहां आए हैं आप सब को बहुत-बहुत प्यार धन्यवाद और आधर्णी मानने खड़के जी अभी आएंगे आप लोग सुनेंगे कि वो आपके दिल की बात लेकर आए हैं राहुल जी की मुहबत की बात लेकर आए हैं कांग्रिस की ए हिन जड़ सत्य जड़ यह पानी यह हवा यह जमीन यह जंगल यह खदाने क्या पेहनों की नहीं वनाई उसने अरे उसके लिए भी तो बनाई हो भी जब पैदा किया है अर तो उसके हिस्ते में कुछ देता ही नहीं हो और इसलिए मैंने तैकि कि सिवरा जैसी योजना पदा कि बेहनों को एक एक पैसे के लिए तरसना नहीं पड़े उनकी व्यवस्ता हो जाए उनकी व्यवस्ता हो जाए और इसलिए जब मैंने तैकिया तो लोगों उनका मर जाएंगे यह तो फिरी में बाट रहा है पैसा कहा से लाएगा तो सुनो जो कहते हैं कि फिरी में बाट रहा है मैं बाट पूंगा तंके की चोट बाट यह फिरी नहीं बेहनों का हक है बेहनों का दिकार है क्यों पर रिसान ओबाई और उनको भी जीने दो उनको भी मुस्कुराने दो उनके बाल बच्चों को फलने दो फूलने दो उनके चेहरे बाल मुस्कुराट आने दो तुम्हें तकलीब क्या है मेरी बेहनो राद बर मैं सोच तरा एक दिन राद बर क्या करूं क्या करूं आज मैं कहानी सुना रहा हूं तो दो विचार मेरे मन में आये मेरे मन में एक ही आया कि सिवराच तू भी तो भाई है रे तू भी तो भाई है अपनी बेहनों का बताँ मेरी बेहनों भाई हूं की नहीं, आज दिल से बताना जोर से भाई हूं की नहीं, मैं भाई लगता हूं की मुक्खमंत्री लगता हूं, मैं तो भाई हूं तुम्हारा दाई, जब तक की हूंगा, मेरी सास तुम्हारे लिए चलेगी, तुम्हारी बहतरी के लिए और भाई भी तो बहण सुम्हाजज बैंदे Bennett और राखी बंदबद की कुछ पैसे बहण को देता कि दीचें डेगा और इसलिए मैंने सोचा किदेन है लेकन एक बिचार और आया दूसरा कि साल में एक बार देने से काम नहीं चलेगा साल में एक बार देने पर काम चलता क्या अरे मेरी बेहनों एक बार देने पर काम चलता क्या और रात भर इस पर एक दिन मैं सोचता रहा और अंत में मैंने सोच के निकाला कि हर महीने बेहनों के खाते में एक हजार रुपया डालूंगा हर महीने ये बनी लाडली बेहना योजना अब मेरी बेहनों मैं तुम से पूछ रहा हूँ आई दूर दूर तक मेरी बेहने दूसरे सेट में भी बैठिये पूरे प्रदेश में सुन दई बताओ मेरी बेहनों योजना अच्छी है की नहीं जो और से बताओ पूरी दुनिया सुन ले अचा इस योजना ने आपकी जिन्दगी बदली है की नहीं बदली बदली है की नहीं बदली इस योजना ने जिन्द की बदली पतकार मित्रो ज़रा दिखा देना पूरे हिंदुस्तान को इस योजना ने जिन्द की बदली है ये बातना नहीं है ये मेरी बेहनों की जिन्द की बदलना है और सबसे बड़ी बात जो मुझे बेहनों ने बताई बेहनों ने मुझे का का बहिया जब से यह योजना बनी है हमारे घर में हमारी इज़त बढ़ गई है बोलो सही बात है कि नहीं पीछे तक बोलो इधर भी बोलो एक बेहन मुझे करेती सास आज कल बहुत ध्यान रखती है क्याती बहूर रोटी में घी चुकला ची नहीं चुकला घी चुकली खालेते और एक बेहन मुझे कहा कि आजकल तो पती ने भी बहुत अच्छे से बोलते हैं पप्पू की मम्मी कैसी हो देखो ये सच्चाई है कि पैसा इज्जत बढ़ाता है ये सच्चाई है ये कड़बी सच्चाई है बहुँ कड़बी सच्चाई पैसा इज्जत बढ़ाता है और इसलिए मेरी बेहनों और दुनिया भी सुन ले मैंने पैसा नहीं दिया मैंने अपनी बेहनों को इच्चत दी है उनका मान बढ़ाया है उनका सम्मान बढ़ाया है ये पैसा नहीं है तुम्हारी इच्चत है मेरी बेहनों ये तुम्हारी इच्चत है और इसलिए मैंने तैजिया केवल हजार रुपया नहीं कि हजार रुपया जब देता हूं तो लगबख 15,000 करोड रुपया लगते हैं साल भर में कितने लगते हैं मैं दे रहा हूं तुम बोलके बता हूं 15,000 करोड कितने लगते हैं 15,000 करोड पैसा दो भब लगता है लेकिन पैसे की ब्यवस्ता कर रहा हूं और पैसे की ब्यवस्ता आपको याद होगा मैंने कहा था कि अभी 1000 दे रहा हूं पईसे की विवस्ता कर रहा हूं और पईसे की विवस्ता जैसे ही हो गई स्पीं हजार से माणा कि साड़े बारा सो रुपया कर दूंगा। कि आज साड़े बारा तुम्हारे खाते में ये साड़े 20 कि और और आगहे केना कि जलने वाले जला करें 감사 और व्यवस्ता करूंगा और व्यवस्ता होते ही पंद्रा सो रुपया मैना करूंगा और व्यवस्ता करूंगा और व्यवस्ता होते ही साड़े सप्त्रा सो रुपया मैना करूंगा फिर और व्यवस्ता करूंगा और व्यवस्ता होते ही 2000 रुपया महीना करूंगा ताली बजाते जाओ जमाने को पता भी चले फिर और व्यवस्ता करूंगा साड़े 22 करूंग फिर 25 करूंगा फिर साड़े 27 करूंगा और बात में बढ़ाके कितने करूंगा जोर से बोलो सब सुले कितने करूंगा यह संकल्प है मेरा संकल्प मेरी आत्मा को ठंडक तभी मिलेगी जब तुमारे घर 3000 रुपय मेना पहुंचा होंगा जब तुम्हारे घर तीन हजार रुपया मेना पहुंचाओं तब मुझे लगेगा कि मेरी बेहनों के आशू पुछ गए बच्चों की छोटी-छोटी जरूरत पूरी करतेंगे खुद की जरूरतें पूरी करने की मान सम्मान के साथ जियेंगे ये है मुख्मंत्री लाड़नी बेहना योजना मेरी बेहनों आज बुरहन कुरसे मैं साले बारा सो रुपया टनने और एक अपील सब बेहनों से करता हूँ भाईयो इसका मतलब ये नहीं है कि भाईयों को कोई तकलीफ हो देखो मैं हूँ जिस्ते केले का मुआपजा दो लाख रुपया हेक्टर देने का चमतकार किया है कोई दे सकता था क्या पताओ किसान भाईयों कोई दे सकता था दो लाख रुपया हेक्टर सिवराज रुक्सान का पैशा दिया, फसल पीमा भी करवाऊंगा, किसानों को भी कोई कसर नहीं रखूगा, चिंता मत करना मेरे बेहनों और भाईों, लेकिन मैं आज थोड़े से भाई हैं उनसे पूछना चाहता हूँ, तुम भी बता दो मैं अच्छा कर रहा हूं कि नहीं लाडनी ब काम करूगा, मुझे और किसी मकसद के लिए नहीं जीना, तुम्हारे ले जीना, मेरी अगली कौस्स होगी, बेहनों की आमदानी दस हजार रुपया मैना करवाऊंगा, घर का काम काज करते हुए, दस हजार रुपया मैना, और ये होगा, ये होगा, ये दिल से करो, असमभव नहीं है, यहां आजीब कमिसंद की बेहने बेठी हैं क्याथ उटाओ कर आजीब कमिसंद बाली, जो स्वासायत असमु में बेहन है, कौन कोई ने हाथ उटाओ, ये कई बेहने हैं कई नहीं है तुम्हारे लिए स्वासाइत असमू बना रही कई काम धंगे चालू करेंगे रोएंगे नहीं गरीब नहीं रहेंगे तनफेंगे नहीं घुड़ घुड़ के नहीं जियेंगे ये ये होजना है बना के तुम्हारी आमदानी 10,000 करवा है सीना अतान के हम गर्व के साथ समाद के साथ अपनी जिंदगी जिये ये मेरा मिसनन मैं इसलिए पैदा हुआ हूं यह ही करूँगा मैं अपनी जिंदगी बदले और वो दिन मेरे लिए चैन और संतोस कहोगा जिस दिन एक हजार बेटों पे एक हजार बेटियां पैदा हो एक हजार बेटों पे एक हजार बेटियां बेटा बेटी बराबर हो दिए बच्चों की पढ़ाई लिखाई चिंता मत करना जवाबदारी ले रहा हो प्राइबेट स्कूल से अच्छी पढ़ाई होगी एक-एक स्कूल के बिल्डिंग 38-38 करोड की प्रियोग साला, खेल का मैदान, इस्मार्ट क्लास ऐसे स्कूल बना रहा हूँ, गरीब बच्चों के लिए भी के इस्मार्ट क्लास में वो देखेंगे, पंबज दिली से भी कोई पढ़ाया, तो यहीं बैठके पढ़ारें, ऐसा देखेंगा, उनको भो बना और बसें बच्चों को लेने जाएगी, और बसें बच्चों को छोड़ने जाएगी, बड़े आदमियों की तरह अपने बच्चे भी बसों से आएगे, और चाहिएगे सिख्चा का समान अधिकार, गरीबों के लिए भी किसादों के लिए, और तुम्हें पताए, बार भी में बच्चे गाओं में और सहर में 75% टंबर लाए, तो मैंने लेप्टाप दिलवाए बच्चों को, कम्प्यूटर ले जाओ बेटाप, बेटी ले जाओ लेप्टाप, अरे बड़े लोगों कही बेटा-बेटी लेप्टाप पे पढ़ेंगे क्या, लेप्टाप मैंने कमल नाची ने बंद कर दिये थे, कॉंग्रिस ने बंद कर दिये थे, और बार भी में जो बेटा-बेटी अपने स्कूल ने फर्स्ट नमबर आया, उसको स्कूटी अज़ा मैं बेहनों की जो तरकीवे पोहज मारा हूँ, अगर बेटा-बेटी कोई बात नहीं मानता तो तुम क्या क्याती हो, बेटा मान जा मैं टाफी दूँगी, मैं चाक्सलेट दूँगी, थोड़ा लल्चाती हो कि नहीं मान जा मान, मैं बेटा-बेटी भांजे-भां तो इसलिए कर रहा हूं यह ऐसे ही जोड़ी बाट रहा हूं इसलिए कि इस चक्कर में मेरे बच्चे अच्छे पढ़े और खूब आगे बढ़े और सुनना एक बात और गरीबों किसानों जिनकी आमदानी आठ लाख रुप्या साल तक है उनके बच्चों का एडमिसन मेडिकल कॉलेज में इंजरिंग कॉलेज में आई आई टी आई आई एम में ला कॉलेज में कहीं भी होगा तो फीस की चिंता मत करना फीस कितनी भी हो चाए मेडिकल कॉलेज के फीस बारा तेरा लाख रुप्या साल वो लोग करीबों के बिटा बिटी दे सकते हैं और बोल के बता दे सकते हैं क्या किसानों के दे सकते हैं क्या तो तुमारे बच्चों की मेरे भांजे भांजेों की वो फीस मम्मी पापा नही भरवाएंगे कौन भरवाएगा जोर से बोलो अपन जमाना बदल में दिख ले मामा भरवाएगा ये बच्चे पढ़ें लिखें आगे बढ़ें इनका भविस से बैतर बने इसलिए अपना काम चल दा है और कुछ चीज़ां और नाडली बहना योजना में एक और मेरा संग्य मेरे भासन में बोर तो नहीं हो रहे और बोलू सुनो कई जगे मैं गया तो लोगों उनका भाईया घर में रहने की जगे नहीं है तो मिनका रह का रहो बोले चरा से घर में रह रहे मिनका कैसे अरे बोले दादा जी के चार बेटा हो गए उनकी चार बहुए आगए आठ हो गए उनके बच्चे हो गए अब उनके चार चार हो गए अब घर में रहने की जगे नहीं है मामा रहे का हमने गाओं के लिए योज से एक परिवार उसको रहने की जगे कम पड़ रही है तो उसको फ्री में पट्टा दूंगा और जमीन का रहने की मालिक बनाऊंगा जो होना चाहिए कि नहीं इतनी धर्ती तो चाहिए कि जिसमें घर बना के रहले उपर वाले नित्या तो दिया होगा जब धर्ती पे भेज़ दिया तो गाओं के लिए मुक्षमंत्री भुवावासी अधिकार योजना बन गई जहां सरकारी जमीन होगी बहां सरकारी पे पट्टे दे रहें और सरकारी नहीं मिली तो खरीद के भी व्यवस्था करूंगा रहने की जमीन की खरीद के सेहर में जितने जुकी जोकुणियों में छोटे-छोटे मकानों में रहते थे पट्टा दे के मालिक बना रहें और भावी अब रहने के बहुत-बहुत धन्यवाद मौद और इसके बाद साशन के विभिन योजनाओं पर आधारी एक फिल्म का प्रदर्शन होना है वीडिय करते हैं क्रेप्या इसका अब लोग कन करें अब सजाब भव्य राम दरबार हुई नाय और भरोसी की अब अभी गाओं में हर पंचायत में लाडली बहना आवास योजना के फारम भरे जा रहे हैं वो फारम भर्वा के जाज करके जिनके पास बास्तव में मकान नहीं है उन को मकान बनाने के लिए पैसा दिया जाएगा हम व्यवस्था करेंगे उनके और सहर के लिए हम एक अलग उजना बनाने जा रहे हैं ताकि बड़ा बंगला ना हो छोटा सा घर तो मिल जाएं सर्दी गर्मी बरसात में अपने बच्चों के साथ चैंसर रह लें इसकी व्यवस दिया है कि उजला वाली बेहनों और लाड़ी बेहनों रसोई गैस का सिलेंडर चार्सों पचास रुपईया में तूँगा अभी जैस एजन्सी से नहीं मिलेगा अभी हम आवेदन भरवा रहे हैं और उनका आकड़ा मिल गया उजला वालों का वो आकड़ा में ने ले लिये तो बेहनों को मिलेगा जितने में मिलता हो तने में बाकी पैसा हम बेहनों को बापिस गैस एजन्सी के थ्रू भी बापिस करेंगे और लाइनली बेहनों के खाते में डाल देंगे कि तुम्हारे अगर 400 रुपईया एक्स्ट्रा लग गए तो ये 400 रुपईया भईया ने भेज दिये तुम्हारा हिसाब किताब बराबर हो गया ताकि रसोई के सस्ती मिल जाये रोटी-पानी ढंक से बनाए जिन्दगी का हर वो दुख और तकलीफ जो बहनों को परिसान करता है उसको दूर करने के लिए मैं कॉसिस कर रहा हूँ एक बात सब बहनों से कहना चाहता हूँ सब भाईयों से कहना चाहता हूँ मेरी बहनों अगर मेरे इस अभियान को ताकत देना है तो तुम्हें मेरा स्ताथ देना पड़ेगा बोलो सब पहने साथ होगे सब पहने साथ देगे और साथ का मतलब हम संग्ठित हो हमें सब्यान के पीछे आएके औरतों की आमदानी बढ़नी चाहिए उनके खाते में पैसा आना चाहिए उनको सुविदाओं का लाब मिलना चाहिए ये करने के लिए एक मेहदाओं की ताकत खड़े करने की जड़वत है अगर तुम सब मेरे साथ खड़ी हो गई तो दुनिया में ताकत नहीं है कि कोई योजना बंद कर देगे ये एक ता दिखानी पड़े संइधन बनाना पड़े है उसलिये मैं लाडली बेहना सेणा बनाई अपना एक संढधन जरूरी है ताकि मिलके हम बहन, बेटी और बच्चों के लिए मिलके काम करें बोलो सब पहने तयार हो सब मिलके तयार हो देखो अगर हमको कुछ पाना है तो कुछ करना पड़ता और इसलिए आज देखो आज मैंने दस्तारी के बजाए चार तारी कोई पईसे अभी डाल रहा हूं क्योंकि दस तारी तक चुनाओ की आचार सही अलग जाएगी तो मैं डाल नहीं पाता तो मैं इनका पहले ही डालते सिवरेच ठीक यागी नहीं और अब एक तिस्तारी की नमंबर की वो भी चुप-चाप डाल नहीं पाइसा चुके नहीं ताहन पे आते रहे इत्याद चार तारी को कारिटम की और बात में चुनाओ के बाद फिर दस तारी कोई पाइसा लगातार कलते रहेंगे मेरे भाईयो या सिंदी भाईयों ने जो दुकाने चली थी पुरहनकुरी उनने अपनी व्यथा बताई उनकी समस्या का समाधान हो गया है निविदार निकालती गई है और जली दुकानों के बदले उनको दुकाने दे दी जाएगी बीच में जो पैसा कम पढ़ेगा मामा कोई चंता की बात नहीं है कि सान भाईयो केले के लिए फसल भीमा योजना सुनिश्चित कर दिया जाएगा ताकि किसानों को को पोई तिकत ना कि शिखाई की छोटी-छोटी योजना हमने बनाई अब तापती मेगा रिचार्च की योजनां को भी मूर्त रूप दिया भेटों आता है। हम्ने योरता बनाई है और अब सब बहनों के घर में पाणि आएगा। और गाउन की में पहनों, हेंड पॉम्प में पाणि भरती थे दिन पर है खटर खटर और भेटी पानि भरती रहती थे। ये तुम्हारे घरों में भी पाइप्लाइन बिचा के टोटी बाला लगा के पानी दियां ताकि टोटी खोलो तो ऄर र का जाए और तोमारे बरतन भर जैए पानी की दिक्ति खतम होती। अजब बताने मेरी बेनों मैं कैसी पढ़ाएं अपने भाई के साथ चले अपने भाई के साथ चले मामा के साथ चले बारती जद्धा पार्टी की सरकार के साथ चले और जो हमारे लिए काम करता है उन्हीं के लिए हम आशीर बाते हैं बताओ जो अपने लिए काम करता है उसके लिए काम करना चाहिए कि नहीं तो मेरे साथ आदनी ताम रध्द साहो जी, मंतरी मंडल के सभी सम्मानी सदसगर, हमारे राष्टी सचीगर, आदनी नंद्गुमार साय जी, साथ ही हमारे रायगाड के विदायक और मंतरी भाईव मेश जी, प्रकास नायाक जी, उत्री जांग्ड़ जी, अदनी बैलाज इत्राठ्या जी, चक्रदर सिदार जी, सभी उपस्थित विदायक साथियों, निगम मंडल के अध्यक्ष गण, साथ ही हमारे जिला कांगरेस कमीटी के अध्यक्ष द्वय, सभी मापर और जिला पंचायत के अध्यक्ष, सभी उपस्थित, मंच में उपस्थित सभी सम्मानी अतिति गण, उपस्थित सभी भाईयों, बहनों, युवसातियों और पत्रकार मित्रों सभी अध्यकारी गण, कलाव संस्कृती के मुख्याले हमर रायगड में, आज हमर राश्टी अध्यक्ष खडगे साहब आया है, खडगे साहब, राश्टी अध्यक्ष चुने एक बाद, सबसे पहली रायपूर में राश्टी महाविदेशन कांग्रेस के होईस, और विद्वत रूप से लाश्टी अध्यक्ष के पदभार ग्रहन करेस, और तब से जहें 36 गड़ में उकर लगाओ है, आज देखा थन, खडगे साहब, पहली चांपा जांगी रेस, फिर राजनान गाओगेस, उकरबद, बलोदा बजार, भाटा पाराइन, और आज हैं, तो आप सब से नियोदन एक बर जोरदार ताली बजा के, खडगे साहब के स्वागत कराओ, अभी उकर हाथ से, ग्रुगासी दाजी के, प्रतीक, जिस सतनाम पंध चलैस, और हमर गाओं गाओं में, जहित खाम की स्थापना हो है, आज ब्यासी बलाक्त में, माडल जहि सब के साथ लब अधाई देताऊं, और आप सबसे एक बार जोरदार नारा लगा है क कागरा करताऊं, बोलो ग्रुगासी दाज बाबा की, इस एक रस्ता में चलना है यह संदेज गुरु घासी दाज बाबा के सब्सक्राइब चले के बातला महात्मा गांधी भी किये आज हमर राहूल जी सब्सक्राइब चले पर पूरा पद्यात्रा करिस कन्या कुमारी से लेके कस्मेर तक के और यह सब्सक्राइब रास्ता ही कांग्रेस के रास्ता है और कांग्रेस हमेशा प्रदान मंत्री जवार लाल नेहरू प्रसम प्रदान मंत्री से लेके मनमोहन सिंग तक जतेग भी हमर पधान मती बनेश लाल बहादू सास्री जी इंद्रा जी राजी जी नरसिम्मा राउ जी मनमौहां सिंगी सब के उद्देश यह देश ज हिरी से हिंदुस्तान के जनताल قई से ताकतोर बना कैसे गरीव आदमी के जीवन में परवर्तं लान कैसे हमर यहासा अतिमान बर रोजगार के ब्योस्ता करन कैसे महिला मन आत्म सम्मान के साथ अपन जीवन ब्यतीत कर सका है ये कर बर लगातार चाहे सविधान के लोक सभा में हो सरकार के माध्यम से हो चाहे सविधानिक ब्योस्ता करके हो लगातार अधिकार देख काम करें अवी रस्ता में चलते हुए करसांत जन जंगल में हमर रही थे चाय बस्तर हो सरकुजा हो राएगाड हो कोरबबा हो चाय गरियाबंद हो सब जगा लगुन पज खरी दें कि बेवस्ताओ करसांत नहीं करें के काम हमरे सरकार करा थे एक तरफ अधिकार संपन्प करें के काम करा थे एक तरफ किसान के रिनमा भी करे के काम हो थे उहें पच्चीस सर रुपे कुईंटल में धान खरी दिक वे उस्ता हो थे थोड़ा सांत रहाँ जी काया हो गजी बैठाओ बैठ जा बैठ जा सांत रहाँ तेज तरफ जूट बोले के काम अभी प्रहान मंत्री जी रायगर आयरी से एकर पहली रायपूर आयरी से कल वह जगदल पूर मेरी से और जगदल पूर में वो भासन दिस जेकर बारे में भी दिपक बैठ जी आदेनी टिया सिंग्देल जी अपन भासन में केस के केंदर सरकार अधान खरीट थे अब एकर ले बड़े लवारी हो कहा हो सकते लवारी मारीज कि नहीं मारीज यदि उधान खरीट थे तो मैं उकर से सवाल पूछना चाहता हूँ 2014 में आप अधान मंत्री बने रहमान सिंग मुक्य मंत्री रीसे डेबल एंजिन के सरकार रीसे तो बोनस लदेवर बंद कावर करा है साथ हूँ समय बोनस बंद हो रिज्स कर नहीं हो रिज्स है वोई यह उप्षिना और वही समय जय में कई दस कुिंटल खरीदें के आदेस कर रीस है प्रतियेकर होई रिज की नहीं होई रिज से और उकरेश आसन काले 2017 में जिन सबसे कम धान खरीदे हुए 56 लाग मिट्टिक टन तो ये लगातर जूट बोले के काम करते और जब लेहमर सरकारा है कांग्रेश के सरकारा है किसान और मजदूरमन के सरकारा है पहली साली 82 लाग मिट्टिक टन दूसरा साल 84 लाग मिट्टिक टन तीसरा साल 92 लाग मिट्टिक टन चौथा साल 107 लाग मिट्टिक टन और ये साल जन धान खरीदी होई तें जाही 125 लाग और 130 लाग मिट्टिक टन काबर राएगर के किसान भाई मनों केरी से पिछले साल जब आ रहे हैं भेट मुलाकात कारकम में दू बात कीस किसान मना पहले बात कीस के धान उत्पादन ज्यादा हो थेगा 15 कुइंटल हम फ़िट्टा सुकर बाद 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 जते धान हमां 12-1300 रुपें 20 कुइंटल कर है और चाथ तीर गड़ के सरकार किसान के सरकार यह साल पहतला करें कि एक नौंबर के प्रती कुइंटल बीस कुइंटल खरीदी प्रती एक बीस कुइंटल हो करती धान खरीदी एक तुटीस लाख मिट्टिक तन जाई दान के रखबा बाढ़ गे किसान के संख्या बाढ़ गे उत्पादन भी बाढ़ गे अब स्रेल उटे बरेवन आगे चाउन के शाएंसी लाग के हमला देरी से मिट्टिक तन के एक सट लाग कर दिस आईसन डबल एंजिन के सरकार फेरों किते लगून पजल हमन खरीद तन लगून पजले इस ते खरीद था तो गुजरात में पास साल में ग्यारा करोड एक्यासी लाख रुपया भरके लगून पजले खरीदे हैं मैं डबल एंजिन की सरकार मदब्रेज में डबल एंजिन की सरकार वहां पास साल में कत्का का लगून पज खरीदे है 15 करोड बजल और च्छतिस गडर में कत्का होइं 388 करोड देस के तीचॉत्अँ चोंताई लगूं उन्पच छतिस घड़ सरकार के द्वारा करी दिए होते तेन लू पत्ता सबसे ज्यादा कीमत कहों मिलते हो छतिस घड़ में मिलते हो ये मन् तो जिन लघूं पस्ट संगरां के तेनओ पत्ते संगराख निवे करमं के beman भी सब्सक्राइब कर दिए हमना सहीद में कर्मा के नाम से बीमा योजना सुरू करें आओकर माद्याम सभी तक के ओमनला लाब दे के काम करें उकर लाब साड़े बारा लाक लगून पर संग्राक मने कर लाब उठा थे मैं आपसे कहना चाहता हूँ यह रायगड में आके मोदी जी जूट बोलके चल दिए कि गोबर खरीदी में घोटाला हो थे बाजपक संग्वारी मन के ते तेरा सो करोड रुप्य घोटाला हो ए अब गोबर कर खरीदें अभी तीन साल में दूसो एकतर करोड तो दूसो एकतर करोड के गोबर खरीदी में तेरा सा करोड के घोटाला कैसे हो जाहिए तो यह तरफ गुजरात माडल है भारती जंता पार्टी के मोदी के दूसर तरफ शत्तिस जड़ माडल है राहुल जी स्वनिय जी अखडगे जी के और यह माडल में जेन लग कहे जाते वो हो थे जेन क कितन तेने होते यदि किसान के रिड़ मापी होएं कितन तो हो ही यदि गरीब लग साथ हजार रुप्या सालाना देना है केंत हो गए स्वामिया आत्मना नगिरेजी इसको खोलना है खूल गए लेकिन यह मनमौन सिंग्जी के भासन के उल्लेक करिस के इसकी एजन संपता है जद का खनी संपता है वो देश के आम नागरी के अंसुचित जाती के जंजती के पिछड़े वर के किसान के मजदूर के अल्पसंग्यक के नाजवान के सब के हिस्सेदारी होना चीए और वही दिशा में 36 गर सरकार काम कर रहते कांग्रेस के सरकार काम कर रहते कि 8-5 साल में हमों मौर किसान मजबूत हो है मौर नाजवान मन ताकतवर हो है मौर बहनी मन के सौहिमान से जीवन यापन करा थे मौर लईका मन के देख बाल हो थे ये पैसा है ते आम जनता के खातम जा थे लेकिन गुजरात माडल में का हो थे जद का पैसा है खदान के वो सब अड़ानी जावा थे कल वहा नगरनार इस्टिल प्लांट क्यों घाटन करेश बस्तर के आदमी मैं बस्तर बंद कर देरीस, कावर वो प्लांट चले नहीं है, बेचे के तैयारी होगे, पूरा प्लांट लब बेचे के तैयारी, तो धान मंति जी कि थे, मैं कांग्रेस के हाथ में नहीं ज इनघया थाँ, लेकिन ये नैकिस, बस्तर के मैं किस किए, नीजी करनी होना चाहिए सासकी होना चाहिए, विधान सबा में हमन प्रस्ता ओपारित करें कि ये नगरनार के इस्टिल प्लांट, तहई सरकारी होना चाहिए, यदि سरकेंडर असरकार नहीं चला सकते, एर इम डि कावर की यरिस वो सरकारी रही इस्टिल प्लाण तो यहां के लईकाम अंसुची जाती के जन जाती के पिछड़े वर्ग के यह लईकाम अल्ला रोजगार मिली यदि नीजी हाथ में चल दी तो आरक्षन के कोई लाब नहीं मिलने वाला आज यह जद का संपदा है तेकर उप्योग हम आम जनता वर करा थां लेकिन प्रधान मंत्री जी एक सब्द ने किस कि वो नीजी हाथ में नहीं जाए आज एन्मडी सी के प्लांट एन्मडी सी के तेरा नंबर के ख़दान अडानिल देरी से मैं आज रायगर में कहना चाहता एसी सी अल्ला ख़दान आपंटी सोई कोईला के गारा पेलमे में और वहां के ख़दान एसी सी अल के खदान वला अडानिल देदे हैं तो अंतरत के हैं के यह जद का रिसोर्स है कांगरेस हमेशा गरीब बर उप्योग करते हैं और भारती जनता पार्टी अब मोदी जी आज आप से ही कहना चाहता हूं कि प्रसान मंत्री जी लगा तार जुट बोले के काम करते हैं आज खड़के सहाब कहा थे राउल जी कहा थे जादी जन जन ना होना चाहिए खड़के सहाब अभी हैदराबाद में सी डबलू सी के बैठा कोई सम प्रस्ताव पारिद करीश य हमर प्रदेश में भी अंसुची जाती जन जाती पिछड़े वर्ग एडबली एस चीहत्तर परसेंट के प्रस्ताव पारिद करें राजपाली हैं लटके हैं आज तक के हमन दसकत नहीं करा थे हमर शत्ती जड़के हमन के अधिकार छिने काम करा थे दूसरा तरफ कहा थे प् कार्थी जनता पर्टी संवारी कहना चाहता हूं गये मन आरोप लगा थे एक ठक ठीज जिकायाध स्वारी कोई मंद्री ममंदल کے सांथ ल Training कोई पर्वार के सदस है का को विधाये के पर्वार के मंन है का जेकर आपर तयार और लगा थे तोर कर आफ या आप ये कहा थे कि वो अधिकारी मन के लइका है निम बना दे ले nessa neighborhood कि अधिकारी के लइका PST में भाग नी ले सके यू PST में भाग नी ले सका निम बना दे हम अलग Lac alright तैकलीफ नहीं नहीं है लेकिन ये प्रगार के प्रधानमंद्री जिसे पढ़ में रही के जूट बोले के काम करी हम उम्मीद नहीं कर रहे हैं कि प्रहान मंत्री भी जूट बोलके जाही 36 गड़ में जब भी खड़के साहब आते राहु जी आते तो गड़ी बर किसान बर बटन दबाते और किसान के खातम पैसा जाते राओ जी बटन दबा थे, साथ लाख आवास इन मन के घर बर पैसा जा थे, आज बटन दबाई, जैइद खाम के निर्मान करे पर, जब जब प्रधान मंत्री आ थे, वो लबारी जूट पर उसके जा थे, तो अधे जूट का पर बोसक प्रधान मंत्री जी, हम उमल अच्छा लागे प्रधान मंत्री का अलोचना करना, लेकिन यदि च्छटिस गड़ में आके, च्छटिस गड़ के बारे में, च्छटिस गड़िया मन के बारे में जूट बोल के जावे, ये बर्धास नहीं हमला जवाब देल लागे, धान करीजे बर जूट, गोबर बर जूट, पि बहुत ज़्यादा हुबात ना करते हुए, आज मैं कहना चाहता हूँ, भारती जन्ता पार्टी संग्वारी मन बहुत अल्ला करते हैं, आवाज बारे में, खड़के सहाब लगाता है, राज सब्सक्राब हम बात करा थे, कि जनगनना काबर नहीं करा थे, काबर की 2011 के जनग मिला थे, 2021 में काबर नहीं करा थे, जब 36 सरकार हेट काउंट करा सकते, जब बिहार सरकार जाती जनगनना करा सकते, तो भारत सरकार जनगनना काबर नहीं करा थे, का डर है तोला, का तकलीब है, यदि 2021 में जनगनना हो जाती हैं, तो आज बहुत जन्सा थी, जिन आवास इन कर लाह मिलती लेकिन हमने हेट काउंट कराएं यहां समाजिक सर्वेक्षन कराएं और माध्यम से राउल गांदी के हाथ से साथ लाख लग दिवाबे करिंदु हजार के अरग जन गन्ना का धार पे 47,000 पर वार लभी 25,000 के रासी वकर खातम जमा होगे और यह खड़ गे साथ क वपस्तिती में यह मैं बताना चाहता है मंद्री मंदल के असब साती हैं हम फैसला करे हैं कि دस लाख ओव्यक्टी है जिन आवाज जिन एक कामरा के दूख कामरा के करो गरीम अवास बिना आवास के मत रहा है इंद्रावास के समय से चलते तिन आज तक योजना चलते यह बंद नहीं होना चीए लेकिन मोधी सरकार इलब बंद करना चाहा थे वो बंद करे चाह कुछ करे देकिंगे शत्तिस गड़ सरकार दस लाग परवार लावास देख रही है आप लवी स्वाद दिलाता है एक अंतिम बाद चुकी किसान भाई मनें यह बारती जंता पार्टिक संगवारी मना आते हो आरोप लगा थे वो बंद की थे कि तुमन दू साल के बोनस दू करे तेल नहीं दे कहिते ना रमा सरकार के वो तो इसे चुनाफ साल में बोनस और त आप लकान बंद कर वही है घा कि क बोधी सरकार के मैं तीन दिन पहली चुठी लिखें प्रभान मजरा बोनस दे के रिया इनमती दे का में प्रतिम लगाए है वह आपूझस दे कο बौनस दे के अनमती देदे दू साल के लगवग चार हजार करोर रुप्या किसानमन के बोन के मात दम से खड़के साहा की उपस्तिते में कहा था हूँ बारा सरकार अन्मती देदे वह चार हज्जार करूर किसान के खाता हम जाई तो आपके बात लग कहते हुए आप सब धन्यवाद देते हुए अपनवानी लिकर बिराम देता हूँ धन्यवाद जय इन देश अतिस गड़ बहुत बहुत धन्यवाद माननी मुख्यमंत्री मोहदय जिस दमखम के साथ आपने 36 गड़ सरकार की योजुनाओं के बारे में बताया गाओं घरीब किसान युवाओं और महिलाओं और बच्चों के लिए अपने जिन योजुनाओं को चालू किया जिसका क्रियान्वेन किया आज वो वास्तों में गड़बो 396 गड़ की भावना को बहुती सुद्रड स्वर्नाक्षरों में अंकित कर रही है और इसी के साथ पूरे सम्मान और जोरदार तालियों की आवास के साथ हम आमंत्रित कर रहे हैं आज के भरोसे के सम्मलन के माननी मुख्य अतिति माननी सांस इवं नेता प्रतिप्रक्ष राजय सभाश्री मल्यकार जून खड़गे जी को माननी श्री खड़गे जी सम्मान के साथ आमंत्रित है आप सभी को संबोदीत करने के लिए आज के इस बरोसा सम्मेलन में जो नेतागण उपस्थित है हमारे केंडर के या आई सी सी के जनरल सेक्रेटरी श्री शेलजा जी चत्तिस गड़ के लोकप्री अनेता मुख्य मंत्री श्री भुपेश भगेल जी विदान सभा अध्यक्ष श्री चरणदास मांत्र जी उपमुख्य मंत्री श्री टीयस सिंग्वेव जी चत्तिसगाड प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष तीपक बैजी और सीनियर लीडर श्री ताम्रदोज सावुजी और चत्तिस गड़ के मंत्री मंडल के सारे सदश्यगाण पी सी सी के सभी नेताघंड डी सी सी ब्लाक यूथ महिला सेवादल सभी संगटन के हमारे सातियों जे जोहर जे चत्तिसगाड महतर ये चत्तिस गड़ का जो सम्मेलन परोसे का सम्मेलन हो रहा है जिसमें हमारे सभी नेताओं ने इसमें भाग ली तो ऐसा सम्मेलन शायद देश के किसी कोने में या किसी भाग में नहीं हुआ ये पहली बार है कि हर जगे ये भरोसे का सम्मान यहां चत्तिस गड़ में हो रहा है और इसका नित्रत बुपेश्ट बगेल जी कर रहे हैं मेरा एक सजेशन है जरा सोच के आप देखी है कि भरोसे का सम्मेलन के बज़ाए भरोसे का अनुस्टान सम्मेलन अगर कहे तो बहुत बड़ा होगा क्योंकि सिर्फ भरोसे का सम्मेलन बोले तो सिर्फ भरोसा दिये उसका सम्मेलन आईसार्थ निकलता है मेरे हिसाद में क्याμकि मेरी इंधी जरा कमजोर है ना लेकिन ये भरोसे का अनुस्ठान सम्मेलन तो यह अनुस्ठान करके लोगों को पैसे देख कर महिलाओं को मदद करके विद्यारतियों को मदद करके इवा ओं को मदद करके किसानों को मदद करके अनुस्तान होने के बाद ऐसे सम्मेलन हर जगे हो रहे हैं तो यह अनुस्तान सम्मेलन फोद भारी संक्या में चल रहा है तो इसलिए मुझे खुशी है और मेरी अद्धिक्षिता में कांग्रेस के 85 वा महादिवेशन 36 गड़ में हुआ ये मेरे जीवन में भी एक नया इतियास यहां पर आपने स्थापित किया इस बाजपा सरकार नगर नार स्टील प्लांट का जो प्रावाटाइजेशन करना चाह रही है अभी उसका जिक्र भुपेश वगेल जी ने किया अगर नगर नार स्टील कारखा ने जो 2009 में अप्रू हुआ था लेकिन मोदी सरकार उसको आगे नहीं बढ़ा रही है क्योंकि यह सब प्रावेट को देना चाहते हैं मोदी जी क्योंकि जब प्रावेट को देंगे तब यह उनको कुछ मिलेगा अगर सरकार करेगी तो गरीबों को मिलेगा इसी लिए यह जो है स्टील प्लैंट इसको मजबूती के साथ आप लड़ना होगा और इसको बना के आप बताना होगा क्योंकि इसका फाइदा गरीबों के लिए है करड़ों करड़ों रुपए का यहां पर व्यवार होता है और यूकों को नौकरी मिलती है इसी लिए यह जरूरी है कि पब्लिक सेक्टर या गवर्मेंट इसको चलाए और मजबूती के साथ अगर इसको चला दिये तो हजारों लोकों को इसमें नौकरी मिलेगे मोधी साब हमेशा अच्छे इंस्ट्यूशन को भी खराब करते हैं और उन्होंने डिसिंवेस्ट्मेंट के लिष्ट में भी डाल दिया था कई प्लैंट उन्होंने हर जगे बेशते आएं कांग्रेस बनाते आई मोधी जी बेशते जा रहे हम लोकों को मदद कर रहे हैं लेकिन वो उनकी रोटी रोजी चीन ले रहे हैं यह आप सोचना चाहिए खासकर, दलीद, पिछडे, अती पिछडे और आदिवासी गरीब लोग यह सोचना जरूरी है क्योंकि पैसे वालों को कोई दुख और दर्द नहीं है उनके पास बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसे हैं अच्छे से रहने के लिए पैसे हैं अपने जीवन बिताने के लिए पैसे हैं लेकिन गरीब अपने पैट भरने के लिए काम करता है और वो कुछ नहीं मांगता हमारे हाथ को काम दो इसी लिए सोनिया गांदी जी ने नरेगाय उजना लाई नरेगाय उजने से हजारों लोगों को लाक्कों लोगों को काम मिल रहा है और जो स्टेट में ये नरेगा का काम कराते हैं उन चीप निशनों को भी सताते हैं सेंट्रल से जल्दी फंड नहीं आती उसके वज़े से काम रुक जाता है लेकिन यहाँ पर मैं कहूंगा बड़े हिमत के साथ कि भुपेश बगेल केंदर से पैसा आने दो या नहीं आने दो लेकिन अपना काम कभी उन्होंने रोका नहीं ये देन है ये कॉंग्रेस की देन है और भगेल साथ के मंद्री मंडल की देन है सबी ने मिलके इस 36 गड़ के सरकार को आप चला रहे इसलिए मैं आप लोकों को बदाई देता हूँ और जो काम केंदर सरकार करना चाहिए ओकाम हमारे कॉंग्रेस पार्टी की सरकार यहां पर चला रहे है कर रहे है मोदी साब यहां पर आए और 36 गड़ के जंगल जमीन पानी इसके बारे में कुछ नहीं बोलते और उन्होंने यहां आए सिर्फ 36 गड़ के सरकार को गालियां देना और यह कहना यहां तक मैं भी सुना कि यह सरकार गोबरी बेच के पैसा खा रहे हैं अरे गोबरी बेच के पैसा अगर खाते तो इतना डेवलप्मेंट 36 गड़ में नहीं होता गोबरी बेचने वाले खाने वाले गाई के नाम पे भीजे पी हैं कांगरेस नहीं कांगरेस हमेशा लोकों की मदद करती है लोकों को मजबूत बनाने के लिए गोबरी लेना कोपरेटिव सोसेर्टी को देना दूसरे चीज भी छोटे मोटे जो कौटेज इंडस्टी से उनको भी ये सरकार मदद कर रही है लेकिन मोदी साब को ये सहन नहीं हो रहा वो हमेशा कांगरेस को सरकार कैसा गिराए और कांगरेस को कुछ ना कुछ बोलके दपा लगाने का काम उनका है और इस चत्तिस गड़ में जो डायरेक्ट बेनिफित पांच सालों में एक लाग पच्चातर हजार करोड रुपे ट्रांस्पर हुआ है और पांच सालों में चत्तिस गड़ में चालीस लाग लोग गरीबी से उपर उठे हैं इतना रहते हुए मोदी जी यह कहते हैं चत्तिस गड़ में करप्शन है अरे पंद्रा साल आपने रूल किया पंद्रा साल में बीजेपी क्या करके दिखाई जैसा की धान खरिदने का उन्होंने कहा जो लिमिट थी मैं और एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं पहले तो 27 जिल्ले थे आज कम से कम 33 जिल्ले हो गएं पहले एक सो पचास तशिल थे आज 233 तशिल हो गएं पहले पहले तो पहले तो इसलिए आप सोचिए जो चीज पिछले गवर्मेंट ने नहीं की बीजेपी ने नहीं की वो काम अगर कॉंग्रेस के चीप पिनिस्टर और सरकार करती है यहां पर आकर मोदी साहब उनका प्रशोंसा करना चाहिए वो छोड़कर वो गाल्या देने का एकिस बार बार सबको कुछ ना कुछ बोलते हैं और यहां तक उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस अपनी पार्टी आउट्सोर्सिंग की है आउट्सोर्सिंग की है यह कहते हैं अरे आउट्सोर्सिंग तो उन्होंने किया आदानी को दिया बड़े बड़े लोगों को दिया उनकी सरकार को बीजेपी को सरकार को वो लोग चला रहे हमारे पास तो लाकों कारे करता है सेखडों नेता है हम चलाते हैं कॉंग्रेस को हम तुमारे दैसे आउट्सोर्सिंग नहीं है इस देश में जो लोगतंत्र है उस लोगतंत्र के तहट अगर आपको चलना है तो सोब को लेके चलना लेकिन यहाँ पर तो सिर्फ दो लोग चलाते हैं सरकार केंद्र की दो ही लोग चलाते हैं एक तो मोदी साब कहिते हैं दूसरा अमित शाह उसको अनुस्टान में लाते हैं दो ही लोग दूसरे किसी को पता नहीं क्या होना है क्या नहीं होना है कभी हमारे चीप मिनिस्टर्स को बुलाकर आपने चर्चा की आपको क्या चाहिए, क्या कमी है, लोकों के समझाएं क्या है, ये कभी उन्होंने नहीं पूचा और शायद बगेल साब यहाँ बैटे हैं, सिंग्देव जी बैटे हैं, कभी आपको बुलाकर अपने टेबल पर घंटों से कब बात किया, कोई चर्चा की, तो जिस हागमी के पास डेमोकरटिक तरीके से बात करने की एक हिम्मत नहीं होती, वो देश को कैसा समालेंगे, देश को कैसा समालेंगे, बड़ी-बड़ी बातें तो करते हैं, और यहाँ तक कि अच्छा करने के वज़ा है, चीप मिनिश्ट्रों को, सरकारों को धमकी देते हैं, मेरी बात सुनों, अगर नहीं सुनिंगे, तो मैं आपके पीछे एडी लगाऊंगा, मेरी बात सुनों, अगर आप नहीं सुनिंगे, इंकम टैक्स लगाऊंगा, इस डंग से उन्होंने एडी, इंकम टैक्स, विजिलन्स, सब को, सब पोलीस, ऑफिसर, इनको इस्तमान कर रहे हैं, अरे भई देश को, इडी, और इबियाए, इनसे अगर सरकार चलाना है, तो फिर आपकी क्या जरूरत है, आपकी जरूरत नहीं, आप घर में बैठिये, बस इतना क्यों घूम रहे हो फिर, हर जगे जा रहे हैं, तेलंगाना जाते हैं, वहाग कुछ क्रिटिसाइज करते हैं, चत्तिस गड़ाते हैं, राजस्तान जाते हैं, मत्यप्रजेश जाते हैं, मेगाले जाते हैं, हर जगे जाते हैं, और जूट बोलके आते हैं, अभी आप ही ने काम ही, वो इस्तमाल कर रह तो बगेल साब ने बोला जूट मेरे को तो उनका जूट बाते सुन सुन के बेजार हो गया क्योंकि मैं उनकी बाते नौ साल से सुन रहा हूं तो आप पांच साल से सुन रहे हैं तो आपको आगा मालूम है मेरे को पूरा मालूम है तो यह जो मोदी करते हैं हमेशा जूट बोलते हैं सिर्फ जूटी नहीं जूटों के सरदार है कोई आदमी ठीक है वही पहले बोले हो कि मैं दो करोड नौकरिया देता हूं दो करोड नौकरिया मिले आपको तो हम समझेंगे चलो एक जूट बोले हैं दूसरा बोले 15-15 लाग तुमको घर में तुमारे जेब में डालूंगा बोले मिले हैं चलो यह भी एक जूट है समझें और किसानों का आमदानी दो गुना करूंगा हो गया आपका जो भुपेश ने दिया वही है आपके पास मोदी का क्या है बोली है तो मोदी जूट बोलते हैं इसलिए मैं बोल रहा हूं जूटों के सरदार एक बार बोले तो ठीक है चलो भी गलती में बोलें किस इसके लिए वो लेकिन जूट पे जूट हर बात और हर जगे जाते हैं और मुंसिपाल्टी कार्परेशन एलेक्शन नहीं छोड़ रहे तुमको कहा छोड़ेंगे यह मेले एलेक्शन वहाँ चले करनाटक में भी आए हर जगे घुमें चप्टिस गड़ हर जगे कोना कोना छपा मार रहें राजास्तान में जा रहें मद्यप्रदेश में जा रहें तेलंगाना में जा रहें तो हर दिल्ली से लेकर गल्ली तक घुम रहें दिल्ली से लेकर गल्ली तक घुम रहें लेकिन लोग वोट देने के लिए तयार नहीं है लोग कांग्रेस कुछ आ रहें कांग्रेस आने दो ये खुद लोग कह रहें लेकिन मोदी जी मैं और एक पूछता हूँ जब आपके नाम से इतने वोट आते हैं पार्लमेंट में मैं सब वोट आता हूँ आप कहते हैं फिर आपको हर राज में घूमने की क्या उशक्ता है हर राज में आप घूम रहे हो लेकिन जहां जा रहा वह हार रहे हो आप ही देखिए करनाटक के कोने कोने में चपे मारे चपे जिन वो गए लेकिन वो हार के आए हिमाचल में के वो हार के आए अब ये पांच स्टेट का इलेक्शन है यहाँ पर भी वो हार पाएंगे वो हार शाएंगे ये एक आप लिख लिजी फिर भी हर जगे जाते हैं आज अपोजिशन पार्टी के गवर्मेंट उनसे भी ज्यादा है सबसे ज्यादा अपोजिशन पार्टी की सरकारे हर स्टेट में हैं अगर आपके पास इतनी जादू की छड़ी थी या है तो आप वेस्ट बेंगौल कैसा हरे चतिसगर कैसा हरे राजस्तान कैसा हरे और अमारे तमिर नाडू कैसा हरे आप देखिए कितने हैं 12-15-16 स्टेट हरे फिर भी वह बात कहते हैं कि लोग मुझे चाहते हैं इसलिए मैं यह करता हूं अगर लोग चाहते तो इतने राज्जों में तुम नहीं खोते थे बीजेपी सरकार वहां भी आती थी लेकिन नहीं क्योंकि आप हमेशा एक दूसरों की युजणों को फेल करना इनका आदत है तो इसलिए उन्होंने हमेशा बोलते हैं आपकी गयारेंटी अलग है कॉंग्रेस की गैरेंटी अलग है लेकिन उनकी गैरेंटी क्या है 35 साल को उनके रिकार्ड बेरोजगारी का है ज्यादा से ज्यादा लोकों को बेरोजगार रखना ये उनकी गैरेंटी है ज्यादा से ज्यादा GST बढ़ाना ये उनकी गैरेंटी है हमारी गैरेंटी क्या है लोकों को सस्ता अनास देना लोकों को पढ़ाना लोकों को MSP बढ़ाना ये हमारी गैरेंटी है लेकिन उनकी गैरेंटी लोकों को सताने का और जो काम एक 36 गड़ में होता है वो गुजरात में नहीं हुआ गुजरात मॉडल अगर आप स्विकार करेंगे तो आप मरेंगे 36 गड़ की मॉडल अगर आप स्विकार करेंगे आप बचेंगे तो ये आपका काम है इसलिए मैं आपसे विनंजी करता हूँ कि सोचिये सोच कर कदम उठाओ और घर-घर जाके अपील करो ये तो सरकारी कामे है बहुत काम सरकार का उन्होंने किया है मैं पहले से ही बोल रहा हूँ उनको और आप लोकों को भी बदाई देता हूँ क्योंकि जब तक आप उनके पीछे मजबूत है उनके साथ है तो कोई कांग्रेस सरकार को भिगाड नहीं सकता कोई भी इसको खराब में करते हैं बायों और एक मुद्दा हर जगे वो कईते हैं हमने महिलाओं के लिए रिजर्वेशन लाया और कांग्रेस वाले उसको विरूद करने कांग्रेस वाले विरूद करने अरे अमेंडमेंट 52 53 53 54 किसने लाया 36 गड में दिला पंचायदों में तालू का पंचायदों में जो आपको रिजर्वेशन मिला है जो महिलाओं माताओं आज कुर्ची पे बैटे हैं हद्देक शोकर उपादक वो किनके वज़े से यह कौन किये हैं यह तो कॉंग्रेस ने किया राजू गांधी जाए ने किया बात में वो नर्सिंग रावजी ने उसको कानून के मुताबिक आगे लाया लेकिन इसका भी क्रेडिट वही लेते हैं अरे आप तो महिलाओं के बारे में कि कभी भी उनकी हमेश्य उनका एक यह उनका जो आइडियलोजी है वह महिलाओं के eine म्हिलाओं कोभी अनों आगे आने नहीं दिया यह जनसंग काऊ अब भारती जनता पाटी हो आरेंवर जेस हो यह महिलाओं के खिलाब है मैलाओं के विरोध में हैं जब कॉंग्रेस कर रही है तब वो आगया आते हैं यही लोकों ने जब राजु गांधी जी के जमाने में और देवे गवडा जो हमारे पार्टी के सपोर्ट से प्रदान मंत्री बनेते हैं उस वक्त हमने जो पास करवाया था उसको भी अगर किसी ने विरोध किया तो यह बीजे पी ने विरोध किया किसी लिए हमारा बिल उस वक्त गिरिया है और हम कोई यह क्या है कि क्लावत है हिंदी में मेरे को ठीक नहीं आ रहा चोर उल्टा कौद आ चोर उल्टा कोटवाल कूट घो ऑगे आइसा एक हम को वो कर रहा है गलत है हैं cis people gala qaari टौन के लिए हम कुछ देना चाहते हैं मानवों को देना चाहते हैं को देना पी मभine सडुलगाश को तो हालरी रिजर्वेशन हैं तुम क्या देते हो सडुलड्राइज को रिजर्वेशन है तुम क्या देते ते हमने उसको रोख दिया रख दिया और आगे अमारी गवर्मेंट आई यह पहला हम काम करेंगी कि तुमारा क्या है तुम 1934 का दो हजार चोटी स्वारी दो हजार चोटीस का बता रहे हैं आज अगर उनमें माइलाओं के लिए प्रेम है गरीबाओं के लिए प्रेम है पिचड़े हुए वरकाओं के लिए प्रेम है तो अब जो संक्यास्तितुमें है पांसो तिर्तालिस आप उसी में करो जब बढ़ गया संक्या तो उस वक्त फिर सीट भी बढ़ जाएंगे लिमिटेशन होगा अगर ज्यादा आगए फिर हम उसको बढ़ाएंगे नहीं वो नहीं चाहते हैं वो बोल रहे हैं अब कि इस संसेस होना उसके बाद में टी लिमिटेशन होना और यह सब होने के बाद यह दो हजार चोटिस में आएगा कि यानि उनकी नियत अच्छी नहीं है और नियत अच्छी नहीं रहने के वज़े से अब गाउगों फिरके प्रचार कर रहे हैं कि कांगरेस वाले इस हमको मदद में करें या मजबूरी में मदद करें और मजबूरी में अगर मदद करते हम यह जो पंचायत में जिला पंचायत में मुंसिपाल्टी में रिजर्वेशन लाते हैं सोन्या गाजी जी का यह पड़ था कि महलाओं को रिजर्वेशन दिला के रहोंगी और उन्हें पूरे कोशिस की और दूसरी चीज वो बीसी का अब ही जनसंक्या के आधार पर जनगणना कराना और जो यह जो हमारा जनगणना है वो जनगणना के लिए हम इसलिए तयार है उसमें गरीब लोग बहुत है पिचड़े लोग बहुत है अती पिचड़े बहुत है हरीजन सरुलकाष्ट है सरुल ट्राइब से और ऐसे लोग है अगर एक बार सेंसेस हुआ ओबी सी का तो कौन कहा है कितने लोग पड़े हुए बैकोर्ट्स में हैं कितने लोग पड़े हुए सरुलकाष्ट में हैं कितने लोग नोगरें उपे हैं यह सारा निकल के बाहर आएगा तब हमको मालूम होगा किन को क्या ट्रेनिंग देना किन को क्या बताना किन को कौन सा मदद करना पैसें सो किसको मदद करना जमीन अगर नहीं है तो उसको कैसा देना यह इन तमाम चीज़ों को गरीबों को मदद करने के लिए हमने डिमांड किया कि यह गरीबों की बैकपड़ों की जनगना होनी चाहिए सेंसस होना चाहिए उनको आप कीजिए अब करनाटक में भी रेडी है करनाटक में भी पहले से ही रेडी है लेकिन वह बाहर महीं आया अब आ जाएगा बी आर में दो-तीन दिन पहले उसको बाहर निकाला गया उसमें सारी चीज़े हैं मानूँ लेकिन मोदी साहब क्या कहते हैं यह कॉंग्रेस वाले यह अपोजिशन वाले देश को तोड़ने के लिए लोकों में फूट डालने के लिए मैलाओं में फूट डालने के लिए मैलाओं के हकुक छूट चीन ले के लिए यह कर रहे हैं यह उनका कहिना है तो यह चीज़े जरह आप ल अब पहले के जैसा नहीं 2014 में आये आये गल्ती से फिर एक बार 2019 में आये लेकिन यही खेल आगे नहीं चलने वाला है हर कमुनिटी के लोग उशार हो गए और देश को बचाने वाला तुम एक ही नहीं आप अकेले गुत्ता नहीं लिए देश को बचाने वाले देश में एकता रखने वाले हम हैं हम सभी लोग उसके लिए लड़ते हैं देश को एकता से रखने के लिए ही इंद्रा गांदी जीने अपनी जान खोई रावुल गांदी जीने अपनी जान खोई और आज रावुल गांदी बादयात्रा करते हैं हर जगे जाते हैं और आज बैक्वर के लिए लड़ रहे हैं और इसके बावजूद भी हम हमारे को ठीका कर रहे हैं अब हमारे चार मिनिस्टर है मुक्यमंत्री से चार मुक्यमंत्री है चार मुक्यमंत्री में आप बताइए हम उनको को रिप्रिजेंटेशन ठीक दिये या नहीं अब छप्ठीस काड़ छप्ठीस काड़ के मुक्यमंत्री कोन है अब बगेल बगेल बैकवर्ण है क्या है तो बैकवर्ण है करनाटक में सिद्रा मुया है और वो एक धंगर कम्मूटी शपट कम्मूटी से आते हैं वो भी बैकवर्ड है राजस्तान में गैलोड जी वो भी बैकवर्ड है अरे हमारे पास चार मुख्यमंत्री है उसमें तीन बैकवर्ड क्लास के लोग है और आपके पास किसी बैकवर्ड को भी लिए किसी सेटल कास्ट को भी लिए तो अंतर इतना दूर रहता है उसके साथ पाप विचारों चीप मिनिस्टर भी बात नहीं करता क्याबिनेट मिनिस्टर से उन्हों बात नहीं करते सबका वो पहले हम देखते थे पहले एक सब भी यह नहीं थे वो दूर दर्शन देखते थे वैसा ही आज मोदी साथ उन क्याबिनेट मिनिस्टर को चीप मिनिस्टर को अच्छे जच्छे जितने भी बड़े आधिकारी है उनको दूर से दर्शन देते हैं इसलिए वो दूर दूर दर्शन अब वहां गया है पहले जो आकाश्वाणी में इसमें था वो डिपार्टमेंट में था अब दूर दर्शन मोदी जी के पास है सबका दूर से दर्शन देते हैं नजदिक जाना बड़ा मुश्किल है कई फोटो गीटू के लिए कई खीच के जबरदस्ति से लेते हैं वो बात हो रहे हैं लेकिन यहां हमारे पास चीफ मिनिस्टर हमारे नेता राउल गांदी जी लोकों में मिल रहे कारपेंटर के पास जाते हैं मेकानिक के पास जाते हैं छोटे बड़े लोगों के पास जाते हैं अमरत सर में जाके वो जूते पालिस करते हैं सेवा करते हैं उनके कटोरेत होते हैं यह हमारा मकसद है और हमारे नेता लोग जन्ता के नजदी के दूर दर्शें नहीं देते हमारे खबरे समय की नद्स है खबरे देख कर ही